हेलो दोस्तों, नमस्ते भाई, कैसे हैं आप सभी लोग। पहले तो आप सभी लोगों को रक्षाबंधन की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और इस चैनल पे मैं एक और धमाकेदार प्रैक्टिस सेशन आपके लिए लेके आया हूं। आपको पता है कि CGL और CHSL का प्री देने के बाद बच्चे मेंस की तैयारी कर रहे हैं, लेकिन प्री में भी कुछ ऐसे सवाल होते हैं जो मेंस के एग्जाम में भी काम आते हैं और जो अगले 2024 के सेशन के लिए बच्चे लोग तैयारी कर रहे हैं उनके एग्जाम के लिए भी मोस्ट बेनिफिशियल है। ठीक है भाई, देखिए 2023 के एग्जाम तो निपट लिए हैं, अब 2024 के जो Ssc के पेपर होंगे वो होंगे चुनाव के बाद। ठीक है भाई, पहले चुनाव होगा, यानी कि आपका अप्रैल मई में दोबारा से पेपर शुरू होना स्टार्ट होंगे। ठीक है भाई, लेकिन आपको आज से ही पढ़ना पड़ेगा, बिल्कुल परफेक्ट टाइम है। जो बच्चे 2024 को टारगेट करके तैयारी करना चाहते हैं उनके लिए बिल्कुल परफेक्ट टाइम है आज से पढ़ाई शुरू करने का। वो पढ़ाई भी करें, प्रैक्टिस भी करें, प्रीवियस ईयर के सवाल भी लगाएं, मॉक टेस्ट भी करें, रिवीजन भी करें, सारे काम करने होंगे। उनके बाद लगभग 10 महीने का समय उनको आराम से मिल रहा है। ध्यान से सुनिएगा मेरे प्यारे भाई। तो अभी CHSL का जो पेपर हुआ है 40 शिफ्ट इसमें बनी, 1000 क्वेश्चन पैदा हुए। इन 1000 क्वेश्चन में से एडवांस मैथ के टॉप 50 क्वेश्चंस मैंने छाटे हैं, उनको मैं आपको इस वीडियो में सॉल्व करवाऊंगा। ठीक है भाई, ये वीडियो दो पार्ट में होगी। ये पार्ट फर्स्ट है, इसमें 25 सवाल होंगे और सेकंड पार्ट में 25 सवाल होंगे। इसमें एल्जेब्रा, ट्रिग्नोमेट्री, मेंसुरेशन, Geometry चारों ही हैं। ठीक है बच्चे, तो आपको कुछ नहीं करना, बस आपको वीडियो पॉज करनी है और मेरे साथ सॉल्व करने की जो है कोशिश करनी है प्यारे भाई। समझ में आया? ओके, ये एक प्रैक्टिस सेशन है तो इसे प्रैक्टिस की तरह ही लें, कंसेप्ट वाला सेशन नहीं है। ठीक है बच्चों, ध्यान सुनेगा, चलेगा। देखिए उससे पहले मैं आप बताना चाहता हूं कि इन सभी सवालों की पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी और लगभग 9,25,000 स्टूडेंट हमारे साथ इस पे जुड़ चुके हैं दोस्तों। इस पे हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन, ठीक है भाई, और किसी Ssc की तरफ से कोई नोटिफिकेशन है, किसी एग्जाम की नोटिफिकेशन है, कोई डिटेल जानकारी आती है तो हम यहाँ पे जो है देते हैं। अब जैसे CHSL की हमने पीडीएफ हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही यहाँ पे अपलोड करवा रखे। जो बच्चा CHSL के सारे सवाल प्रैक्टिस करना चाहता हो, पीडीएफ को डाउनलोड करो, अपने लैपटॉप मोबाइल में सेव करो, सॉल्व कर लो। यहाँ से बुक खरीदने की कोई जरूरत ही नहीं पड़ेगी मेरे दोस्तों। ठीक है, ये हमारे सिलेक्टेड स्टूडेंट है, जो सीपीओ का रिजल्ट आया उसमें बहुत सारे, मैं डेली इनसे इंटरव्यू भी कर रहा हूं टॉपर गाइडेंस चैनल पर। ठीक है भाई, चलिए अब शुरू करते हैं मेरे प्यारे बच्चे हम Flipkart. देखिए Flipkart पे हमारी बहुत सारी बुक लिस्टेड हैं। अब जैसे Maths Concept King वाला जो आर्टिकल है स्टूडेंट्स के बीच में बहुत फेमस है, क्योंकि इसमें हमने गणित के सारे कंसेप्ट को लिख दिया है। तो आप इन बुक्स को ऑर्डर कर सकते हो। जो बच्चा चाहता है कि मुझे CGL, सीपीओ के, एमटीएस के, सिलेक्शन पोस्ट के हर एग्जाम क्वेश्चन एक जगह प्रैक्टिस करने के लिए मिल जाए, तो इस वाली बुक से प्रैक्टिस कर सकता है। 8000 प्लस टीसीएस क्वेश्चन। अभी बहुत सारे स्टूडेंट को पता नहीं है, हमने सीपीओ की अलग से एक प्रैक्टिस बुक निकाली है, सीपीओ प्रैक्टिस किंग। ये Maths Concept King, ये प्रैक्टिस किंग। इसमें सीपीओ के 1200 प्लस लेटेस्ट टीसीएस के क्वेश्चन। आपको पता है टीसीएस ही जो है आप पेपर करवा रही है टाटा कंसल्टेंसी, तो आप जो है मेरे दोस्तों इस बुक को ऑर्डर कर लो। जो सीपीओ वाले बच्चे इन 1200 सवालों को लगा लोगे तो आपका गणित का भय बिल्कुल खत्म हो जाएगा मेरे दोस्तों।
ठीक है भाई, जो सवाल भी और कंसेप्ट भी क्लास नोट्स की फॉर्म में चाहते हैं वो क्लास नोट्स ले सकते हैं मेरे प्यारे भाई, ठीक है ना। एडवांस के और अर्थमेटिक के दोनों के ही अवेलेबल है क्लास नोट्स। सेशन बहुत धमाकेदार रहेगा, आपको वीडियो को लाइक करना है। सवाल नंबर वन ये बताइएगा, इस व्यंजक को सरल बनाएं। आप कहोगे सर ये तो सिंप्लीफिकेशन का सवाल है। भाई साहब सवाल सिंप्लीफिकेशन का है, लेकिन होगा मेरे दोस्तों एल्जेब्रा के मेथड से सॉल्व। तो आपके सामने कैलकुलेशन, इस कैलकुलेशन को आपको करके बताना है जिसका आंसर क्या होगा बताइए। Point zero one plus point six eight into point six eight plus point two two into point two two plus ये point zero four four plus point one three six plus point four four into point six eight, इसका मान क्या होगा बताएंगे बच्चों। देखिए बच्चों ये फॉर्मूला है a plus B plus C के होल स्क्वायर का। अगर ध्यान से देखा जाए देखो B square plus C square, आप कहोगे सर ये पॉइंट जीरो वन क्या है फिर, तो ये पॉइंट जीरो वन कोई नई चीज नहीं है भाई मेरे। पॉइंट जीरो वन का मतलब है पॉइंट वन का होल स्क्वायर। पॉइंट जीरो वन का मतलब क्या होता है, पॉइंट वन का होल स्क्वायर। अगर आप ध्यान से देखें तो ए स्क्वायर, ये B square plus C square, two A B, two A B करूंगा देखो बाईस दूनी चौवालीस है भाई, इन दोनों की गुणा करूंगा बाईस दूनी चौवालीस, पॉइंट वन वन की पॉइंट टू टू में गुणा होगी, फिर दो की आएगा plus two B C, two B C देखो इन दोनों की गुणा करूंगा सिक्सटी एट का दुगुना है भाई वन पॉइंट थ्री सिक्स, फिर पॉइंट वन से गुणा करूंगा पॉइंट वन थ्री सिक्स प्लस देखिए टू सी, इन दोनों की गुणा करूंगा देखो यहाँ पे दो गुणा बाईस चौवालीस लिख दिया, point four four into point six eight, तो A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A, किसका फॉर्मूला है A plus B plus C का। अब यहाँ ए की जगह पॉइंट वन है, बी की जगह पॉइंट सिक्स एट है और सी की जगह जो है वो पॉइंट टू टू है मेरे प्यारे भाई। तो आप मुझे बताओ इसका होल स्क्वायर ही तो है, ये क्या बन गया भाई, इनको जोड़ेंगे जब क्या बन जाएगा ये पॉइंट सेवन एट में पॉइंट टू टू जोड़ूंगा तो वन, वन का स्क्वायर यानी कि वन ही इस क्वेश्चन का आंसर था, बी ऑप्शन। आप यहां पे डिजिटल सम का कंसेप्ट भी इस्तेमाल कर सकते हैं, समझ में आ रहा है प्यारे भाई। तो काफी अच्छा सिंपल क्वेश्चन है, दशमलव देख के बच्चे डर जाते हैं लेकिन डरना नहीं है। सवाल नंबर दो ये बताएगा, यदि रूट ए बाई बी बराबर eight by three plus root B upon A है and A plus B thirty है, तीस, तो ए इंटू बी का मान ज्ञात करें। बहुत अच्छा सवाल है, सीडीएस के पेपर से इंस्पायर क्वेश्चन है, बस डाटा बदला है। जी बताओ कैसे करेंगे। देखिए अगर वेरिएबल को एक तरफ ले लेते हैं, ये रूट ए बाई बी है, ठीक है जी, आप बोलोगे हाँ जी सर। अब ये रूट बी बटा ए को हम इधर ले आते हैं तो ये हो जाएगा माइनस का रूट बी बाई ए बराबर हो जाएगा, राइट साइड में है एट बाई थ्री। तो ये ऑब्जर्वेशन का क्वेश्चन है, केवल ऑब्जर्वेशन का, आप देख पा रहे हैं कि अगर ये x है तो इसका उल्टा है एक बटा x। क्या राइट साइड में लिख सकते हो एट बाई थ्री को इस फॉर्म में? एट बाई थ्री को अगर प्यार से ध्यान से देखा जाए तो three minus one by three है। बोलो बात समझे कि नहीं समझे? आप बोलोगे हाँ जी सर समझे। देखो ना, अब ये अगर रूट ए बाई बी है तो उसका उल्टा है ये रूट बी बाई ए, ठीक है ना। तो मेरे दोस्तों अगर मैं कंपेयर करूंगा तो देखिए इसकी जगह क्या लिखा हुआ है थ्री, इसका मान क्या हो जाएगा ऑटोमेटिकली वन बाई थ्री। तो कहने का मतलब ये हुआ कि अगर अंडर रूट ए बटा बी तीन के बराबर है तो मैं स्क्वायर करूंगा, ए बटा बी क्या आएगा मेरे दोस्तों भाई थ्री का स्क्वायर नाइन आ जाएगा भाई। अगर रूट ए बाई बी बराबर थ्री बन गया तो ए बाई बी क्या आएगा थ्री का स्क्वायर नाइन या फिर नौ बटा एक। ए से बी का Ratio नौ Ratio एक बन गया, ए से बी का सम थर्टी है। तो भाई नौ और एक दस होता है, Ratio में अगर ए प्लस बी दस है, दस की वैल्यू तीस दे रखी है तीन गुना, तो ए का मान भी तीन गुना है ट्वेंटी सेवन और बी का मान भी तीन गुना है यानी कि थ्री। तो ए और बी की वैल्यू आ गई सत्ताईस और तीन, Ratio नौ एक है, जोड़ के तीस आ रहा है। आपसे ए गुणा बी पूछा है तो ए गुणा बी आ जाएगा सत्ताईस तीन इक्यासी यानी कि इक्यावन। तो इक्यावन सवाल का आंसर आ जाएगा। बहुत ही बेहतरीन है, ऑब्जर्वेशन वाला सवाल है, ठीक है बच्चे, ये बताएंगे। सिंप्लीफाई द गिवन एक्सप्रेशन, बताओ बच्चों। सवाल को देख के बिल्कुल भी घबरा नहीं है। पॉइंट टू फाइव की power four plus two into point two five की power four plus one minus point two five का whole square upon point two five square plus point two five plus one. क्या आपको दिखाई दे रहा है मेरे प्यारे भाई? देखिए मेरे दोस्तों, सवाल को देख के बिल्कुल भी घबराना नहीं है, डरना नहीं है। एक्चुअली ऊपर भी एक फॉर्मूला है, नीचे तो है ही है उसका हिस्सा। आप बताओ ये चीज क्या है, आप मुझे बताओ ये चीज क्या है मेरे प्यारे भाई, जवाब दीजिएगा। है भाई वन का मतलब क्या होता है, वन स्क्वायर। ये पॉइंट टू फाइव की पावर चार क्या है, पॉइंट टू फाइव का होल स्क्वायर। ये पॉइंट टू फाइव का होल स्क्वायर प्लस वन का होल स्क्वायर नहीं है मेरे प्यारे भाई, जवाब दीजिएगा, बोलो है कि नहीं है भाई। A square plus B square plus two A B, two A B करूंगा, दो की पॉइंट टू फाइव स्क्वायर में गुणा करूंगा, यही आएगा, समझ में आया। और माइनस का पॉइंट टू फाइव का होल स्क्वायर मेरे प्यारे बात समझे। अब आप जानते हैं मेरे दोस्तों कि A square minus B square का फॉर्मूला, सभी लोग जानते हैं कि A square minus B square का फॉर्मूला क्या होता है, A plus B into A minus B. अब मैं ए प्लस बी करूंगा, ए प्लस बी करूंगा तो पॉइंट टू फाइव का square plus one plus point two five, नीचे यही है, कट जाएगा। अगर मेरे प्यारे भाई मैं इसको डिवाइड करूंगा, ध्यान से सुनेगा, ये भी इतना मैं आपको समझाने के लिए कर रहा हूं, समझदार वाला कितना करेगा नहीं। पॉइंट टू फाइव का whole square plus point two five plus one, x लिख लेंगे तो और आप इजीली ऑब्जर्व कर पाएंगे। ये A square minus B square, A plus B A minus B, तो point two five square plus one plus point two five, नीचे भी point two five square plus one plus point two five cut जाएगा, बचेगा क्या? बचेगा मेरे दोस्तों है अभी ए माइनस बी यानी कि पॉइंट टू फाइव का स्क्वायर प्लस वन, और ये आपका बचेगा जी माइनस का माइनस पॉइंट टू फाइव, ये आएगा मेरे दोस्तों। आप बोलोगे हाँ जी सर बात को समझा हूं। पॉइंट टू फाइव का स्क्वायर है पच्चीस का स्क्वायर छह सौ पच्चीस, लेकिन दशमलव लगेगा चार अंकों के बाद। वन में से पॉइंट टू फाइव घटाएंगे तो पॉइंट सेवन फाइव ये आया। बताओ जी अब पिछहत्तर छह इक्यासी तो point eight one two five, point eight one two five सवाल का आंसर है सी ऑप्शन। क्या बेहतरीन और इजी सवाल सेट किया है मेरे दोस्तों बनाने वाले ने। यदि एक्स स्क्वायर प्लस वन बटे एक्स बराबर पांच है तो आपसे पूछा है इसका मान ज्ञात करें। कौन कर पाएगा? पावर एक से पावर चार में जाना स्टूडेंट, दो बार स्क्वायर करना है। जरा सोचो कि भाई एक्स स्क्वायर प्लस वन बटे एक्स बराबर पांच है, एक्स का अगर एक्स से डिवाइड करूंगा तो यही दिया हुआ है, एक्स बट एक्स स्क्वायर बटे एक्स, एक्स प्लस वन बटे एक्स बराबर पांच है भाई। अब इसका स्क्वायर करूंगा तो क्या आएगा मेरे दोस्तों, के स्क्वायर माइनस दो ट्वेंटी थ्री, इसका भी स्क्वायर करूंगा मेरे दोस्तों क्या आएगा, के स्क्वायर माइनस दो फाइव ट्वेंटी सेवन, तेईस का स्क्वायर पांच सौ उनतीस माइनस दो five twenty seven minus thirty six ही आएगा मेरे दोस्तों, यानी कि वन, एंड में वन आएगा इकाई का अंक, ये आंसर है पहला ऑप्शन। वर्बली ये सवाल कर सकते हैं, सवाल में कलम उठाने की जरूरत आपको नहीं पड़नी चाहिए। सारे लेटेस्ट CHSL के सवाल हैं, ये बताइएगा। देखिए x plus one by x बहुत पूछा गया है CGL के पेपर में भी और आपके CHSL के एग्जाम में भी। अब जैसे आप हमें ये वाला क्वेश्चन बताओ बच्चों कि यदि x minus one by x point four है, x पॉजिटिव है, तो x square plus one by x square क्या आएगा, जवाब दीजिएगा। आप जानते हैं कि अगर x minus one by x k है तो x square plus one by x square क्या आएगा मेरे दोस्तों, के स्क्वायर प्लस दो, यही आएगा। चार का स्क्वायर सोलह है तो टू में पॉइंट वन सिक्स जोड़ेंगे, ये इस सवाल का आंसर हो जाएगा। खत्म सवाल। सवाल में ऐसा कुछ भी नहीं है जो आपको परेशानी दे। यस और नो? हाँ जी, समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर। सवाल नंबर छह बनाएंगे। यदि x square minus eleven x plus one equal to zero है तो आपसे पूछा है x की power eight minus one four one five nine x की पावर फोर प्लस इलेवन ज्ञात करें। देखिए जो समझदार वाला के वो देखते ही समझ गया किसका आंसर आएगा, या तो दस या बारह, लेकिन ये माइनस में रहेगा क्योंकि प्लस का स्क्वायर करने पर माइनस आता है तो ये दस आएगा। आप कहोगे सर कैसे, कोई कलम उठाने की जरूरत नहीं, कुछ नहीं, मैं समझाऊंगा मेरे दोस्त, आपको ये निकालना है, ध्यान से सुनेगा। ये जो है ये क्या है भाई, ये है x की पावर फोर ब्रैकेट से x की पावर फोर कॉमन ले लेंगे तो x की power four minus one four one five nine, ये मेरे को निकालना है, प्लस इलेवन। इसकी जो वैल्यू है वो हमेशा यहां पर माइनस वन आएगी। क्यों आएगी? कंसेप्ट है, और इस कंसेप्ट की मैंने सेपरेट वीडियोस भी बना रखी है कि भाई यदि x की पावर चाहे कुछ भी हो, अगर x प्लस एक बटे x की पावर n बराबर k है, अगर बीच में प्लस का साइन है, अगर बीच में प्लस का साइन है मेरे प्यारे भाई, तो इसका मतलब ये होता है तो, तो x की पावर n इंटू x की पावर n माइनस के हमेशा माइनस वन आए, हमेशा। ये कंसेप्ट है भाई। k को उधर ले आओ, x की पावर n माइनस के, इसको उधर ले जाओ, माइनस वन अपॉन x की पावर n, कैंची गुणा कर दो, ये तो बचेगा। तो भाई यहां पे अब आप ये जो चीज देख सकते हैं, ये चीज क्या दी हुई है, ये चीज आपको दी है, अगर मैं x से भाग कर दूं एक्स स्क्वायर माइनस ग्यारह एक्स प्लस वन, ये x प्लस वन बाई एक्स दिया हुआ इलेवन, तो भाई मुझे पावर एक से पावर चार में जाना है, तो भाई मैं दो बार स्क्वायर करूंगा। जब मैं इसका दो बार स्क्वायर करूंगा तो स्क्वायर करने पर रहेगा तो बीच में प्लस ही ना है भाई। मैं जो इसका दो बार स्क्वायर करना है, x square plus one x square और एक्स की power four plus one upon x की पावर फोर क्या आएगा भाई? भाई इसका स्क्वायर आएगा मेरे दोस्तों एक सौ उन्नीस के स्क्वायर माइनस दो, और ये आएगा मेरे दोस्तों एक सौ उन्नीस का स्क्वायर माइनस टू। एक सौ उन्नीस का स्क्वायर होता है वन फोर वन सिक्स वन और माइनस टू करेंगे वन फोर वन फाइव नाइन, ये आएगा मेरे दोस्तों। ये मैं आपको बता रहा हूं, यानी कि आपको समझ जाना चाहिए, सारी चीज दिमाग में करनी है कि भाई आपको यहां पे दिया हुआ x plus one by x, power चार में जाना है, पावर एक्स अगर पावर चार में जाना है, दो बार स्क्वायर करूंगा, बीच में प्लस ही आएगा। जब बीच में प्लस ही आएगा और उसको इस फॉर्म में लिखोगे मेरे दोस्तों, अगर बीच में प्लस है इस फॉर्म में लिखोगे तो हमेशा जो इसकी वैल्यू माइनस वन बनेगी, और माइनस वन में ग्यारह ऐड करूंगा तो दस ही आंसर आएगा, खत्म। ये कंसेप्ट है केवल। अगर यहां बीच में माइनस होता है माइनस, तो ये वैल्यू बनती है फिर प्लस वन, ठीक है ना। ये कंसेप्ट बहुत टाइम बचाता है। ये बताएंगे सवाल नंबर सेवन। ये CHSL में पूछा हुआ एक बहुत ही अच्छे लेवल का सवाल है। ये सवाल कैट के पेपर में आया है, सीडीएस के पेपर में आया, अब CHSL के तीन शिफ्टों में सवाल दिया है, तीनों में अलग-अलग चीज पूछी है, मैं आपको एक ही करवा रहा हूं। इस कंसेप्ट की, इस सवाल पे बेस्ड कंसेप्ट की एक अलग से डिटेल वीडियो बना रखी है इसी चैनल पर पंद्रह मिनट की, पैरेलल लाइन के नाम से। पीछे स्क्रॉल करके देखिएगा, पैरेलल लाइन का कंसेप्ट आपको वीडियो मिलेगी, वहां से देख लेना, बहुत मजा आएगा आपको कंसेप्ट सीख के। कोई सिमिलरिटी वगैरह लगानी नहीं पड़ेगी, ये एनालिसिस के टाइम पे भी करवाया था मैंने, जरा खुद करने की कोशिश करो इस सवाल को।
Subhash, a 3.15 meter tall tree and an 11.25 meter tall building are positioned such that their feet on the ground are collinear and the tree is located between the Subhash and building. The tree is located at a distance of 7.5 meter from Subhash and at distance of 45 meter from building. Further, the eyes of Subhash, the top of tree and top of building fall in one line. Find the height from the ground at which the Subhash eye are situated. Subhash की आंख ग्राउंड से कितनी ऊंचाई पर है? बहुत बेहतरीन सवाल। देखिए मेरे दोस्तों, एक बिल्डिंग है, एक पेड़ है और सुभाष भाई हैं, ये तीनों एक ही लाइन पर हैं। ठीक है भाई, पेड़ जो है बिल्डिंग और सुभाष के बीच में है। ध्यान से समझने की कोशिश करेगा, मजा आएगा। तो भाई ये हो गई जी आपकी बिल्डिंग, ये होगी मेरे दोस्तों बिल्डिंग। ठीक है बच्चे, ये हो गए मेरे दोस्तों सुभाष, पेड़ यहां पे बना लेते हैं, ये हो गया जी आपका पेड़ और ये हो गए मिस्टर सुभाष, ऐसे मान लेते हैं, ये ये हो गए मिस्टर सुभाष। बोला ये गया है कि यहां पे इनके जो टॉप है वो एक ही लाइन में, सुभाष की आंख और पेड़ और बिल्डिंग के टॉप एक ही लाइन में लाई करते हैं, ऐसा क्वेश्चन में बोला गया है। ठीक है ना, सुभाष की आंखें पेड़ की चोटी और इमारत की चोटी एक ही पंक्ति में पड़ती हैं मेरे दोस्तों। ठीक है ना, समझ में आया? ठीक है प्यारे भाई, पेड़ बीच में है तो पेड़ बीच में है तो ऐसा नहीं कि सुभाष से छोटा हो जाएगा पेड़। आप ऐसे बना लोगे सुभाष बड़ा कर दिया पेड़ छोटा, तो क्या एक लाइन में आ पाएंगे? नहीं, ठीक है ना। तो यही डायग्राम बनेगा। तो यह है mister Subhash ji, this is mister Subhash. ठीक है बच्चों, यह है पेड़, पेड़ और यह है बिल्डिंग यानी कि आपकी इमारत। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। सवाल में बोला क्या गया है? सवाल में बोला गया है कि पेड़ सुभाष से साढ़े सात मीटर की दूरी पर है। तो ये जो दूरी है ना, ये साढ़े सात मीटर की है पेड़ और सुभाष के बीच में 7.5 मीटर, और इमारत से 45 मीटर की दूरी पर है। ये जो पेड़ है इमारत से कितनी दूरी पर है? 45 मीटर की दूरी पर है, 45 मीटर की। अच्छा, बोला यह गया है कि पेड़ जो है वो 3.15 मीटर लंबा है। पेड़ कितना लंबा है? 3.15 मीटर लंबा। ठीक, बिल्डिंग कितनी ऊंची है? बिल्डिंग है 11.25 मीटर ऊंची बिल्डिंग है। तो आपसे पूछे सुभाष जी की आंखें, यानी कि ये हाइट पूछे सुभाष की आंखें जमीन से कितनी ऊंचाई पर है, ये लेंथ आपसे पूछी है। तो मेरे दोस्तों ये बन गया ट्रपेजियम, और मैं यहां पे कंसेप्ट इस्तेमाल करूंगा ट्रपेजियम का। है भी, ये तीनों लाइन एक दूसरे के पैरेलल यानी कि समांतर हैं।
तो आप बताओ ये Ratio कितना है, ये डिस्टेंस 45 मीटर है, साढ़े सात है मेरे दोस्तों, कितना जाएगा साढ़े सात से छह बार, ये Ratio छह Ratio एक है। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, छह Ratio एक। तो मेरे प्यारे भाई ध्यान से समझने की कोशिश करेगा, अगर भगवान ने आपको दिमाग दिया है तो थोड़ा दिमाग लगाएंगे। जैसे जैसे आप यहां से इधर की तरफ आ रहे हैं लेंथ घटती जा रही है। बिल्डिंग थी 11.25 मीटर लंबाई की, पेड़ है 3.15 मीटर लंबा, तो हाइट कितनी कम होगी, 11.25 से 3.15 कितना कम है, तो 11 माइनस तीन आठ और 0.25 में से 0.15 घटाएंगे तो मेरे दोस्तों आ जाएगा ये वन एट पॉइंट वन। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर आया। यानी कि 6 यूनिट की जो वैल्यू वो 8.1 मीटर है। 6 यूनिट की वैल्यू कितने गुना है मेरे दोस्तों, 6 यूनिट की वैल्यू 8.1 मीटर है, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी आएगी, एक यूनिट की वैल्यू आएगी 8.1 बटे छह। समझ में आएगा? आप बोलोगे हाँ सर। ये 3 से चला जाएगा 2.7 और ये 3 से चला जाएगा दो बार, 2.7 बटे दो, 1.35, 1.35 मीटर। यानी कि मैं ये कह सकता हूं कि 11.25 से 3.15 मीटर रहेगी हाइट, कितना कम हुई 8.1, तो 6 की वैल्यू 8.1 है तो एक यूनिट की वैल्यू आ गई 1.35। यानी कि सुभाष जी की जो आंखें होंगी वो 3.15 मीटर से 1.35 माइनस कर देंगे तो कितना आएगा, 11 में से पांच पांच जी, पांच में से पांच गया जीरो, ग्यारह में से तीन गया आठ, दो में से एक गया एक, 1.8 मीटर। यानी कि सुभाष की जो आंखें वो जमीन से 1.8 मीटर की हाइट पर है। बी ऑप्शन आंसर है। वेरी वेरी बेसिक सवाल, बी ऑप्शन खत्म, कुछ है नहीं सवाल में, बस ये कंसेप्ट आपको जो है एक बार सीखना पड़ेगा मेरे दोस्तों। इससे स्मार्ट तरीका पूरी दुनिया में उपलब्ध नहीं है, करके देख लो चाहे आप, ठीक है। अलग से एक सेपरेट वीडियो बनाई हुई है कि जैसे जैसे हम इधर से इधर की ओर जा रहे हैं अभी डिफरेंस इसी Ratio में कम होगा। अगर 6 की वैल्यू 8.1 है तो एक की वैल्यू 1.35, 3.15 से 1.35 कम हो गया, 1.8 मीटर आंसर खत्म। नेक्स्ट सवाल, सवाल नंबर है बच्चों आपके सामने 8 बनाएंगे। यदि x square plus y square 427 है, एक्स वाई 202 है, तो एक्स प्लस वाई बटे एक्स माइनस वाई खोजें। देखिए मुझे यहां पे एक्स प्लस वाई निकालना है, एक्स माइनस वाई निकालना है, कोई भी एक चीज पे आप ध्यान दीजिएगा। देखो आंसर रूट में जैसे मुझे x प्लस वाई निकालना है, x प्लस वाई, मुझे x square plus y square दिया है, मुझे एक्स वाई दिया है, तो x प्लस वाई क्या आएगा मेरे दोस्तों, x प्लस वाई का होल स्क्वायर होता है मेरे दोस्तों x square plus y square plus two x y. तो x प्लस वाई क्या आएगा, x प्लस वाई आएगा under root of x square plus y square, under root of x square plus y square plus two x y. Two x y का मतलब दो सौ दो दूनी चार सौ चार, यानी कि आएगा जी रूट आठ सौ इकतीस, यही आएगा एक्स प्लस वाई की वैल्यू। भाई एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर क्या है, x square plus y square plus two x y, मैंने अंडर रूट ले लिया तो x plus y root eight thirty one आ गया। एक्स प्लस वाई की जगह रूट एट थर्टी वन रखेंगे, रूट एट थर्टी वन ये नहीं है, ये नहीं है, ये नहीं है, ये एक ही ऑप्शन है, ये आंसर हो जाएगा सी। मैं आगे करूंगा ही नहीं, मेरे पास आगे टाइम ही नहीं सोचने का, बस इतना ही टाइम मेरे पास है और मैं आगे बढ़ जाऊंगा सीधा। अगला सवाल, बहुत पॉपुलर क्वेश्चन, बहुत बहुत पॉपुलर, बोला है यदि a बराबर cot A plus cos A, b बराबर cot A minus cos A, तो पूछा है a square minus b square minus four root A B का मान ज्ञात करें। ये आपसे पूछा है बच्चों। आप इसको वैल्यू पुटिंग से भी कर सकते हैं। आप यहां पे एंगल ए की जगह जीरो नब्बे तो नहीं पैंतालीस डिग्री पुट कर लीजिए, पैंतालीस डिग्री आ जाएगा मेरे प्यारे भाई, ठीक है ना। बोलो यहां तक किसी बच्चे को कोई समस्या? आप बोलोगे हाँ जी सर, पैंतालीस डिग्री पुट करके कर सकते हैं। <clears throat> ठीक है बच्चों, या और भी वैल्यू पुटिंग के तरीके हैं। आप यहाँ पे ए को 90 डिग्री भी पुट कर सकते हैं, ए को 90 डिग्री पुट करेंगे तो भी उत्तर आएगा, ठीक है बच्चे। लेकिन ये एक स्पेशल सवाल है और मैं पहले ही ऐसे सवाल का आपको बता चुका हूं कि यदि a बराबर cot A plus cos A है, b बराबर cot A minus cos A है, अगर कॉट कॉस की जगह टेन साइन होता है भी, a होता है tan A minus sine A, है भी मेरे प्यारे भाई, tan A plus sine A, और b होता है tan A minus sine A, tan A minus sine A, तो भी इस सवाल में इन दोनों ही कंसेप्ट के लिए रिलेशन बनेगा A square minus B square बराबर फोर रूट ए बी। चाहे cot A plus cos A हो, cot A minus cos A या tan A plus sine sine A और tan A minus sine A, दोनों के लिए यही सेम रिजल्ट बनेगा। आपसे क्या पूछा, A square minus B square, four root A B को उधर लाएंगे तो minus four root A B minus four root A B zero, तो जीरो इस सवाल का आंसर है। दोनों के लिए सेम कंसेप्ट है मेरे प्यारे भाई। अगर आप देखना चाहोगे तो मैं आपको बता देता हूं। देखिए बेसिक से, बेसिक से मेरे दोस्तों ये बताओ कि A square minus B square क्या आएगा। आप ए स्क्वायर में से बी स्क्वायर घटाएंगे तो four cot A cos A, four cot A into cos A मेरे प्यारे भाई, minus four root A B कितना आएगा, four root A B. A B का मतलब इन दोनों की सीधी सीधी गुणा, ए बी का मतलब सीधी सीधी गुणा। बेटा कंसेप्ट ये बनता है cot square A minus cos square, कितनी बार मैं बात बता चुका हूं, बराबर होता है cot square A into cos square A. ऐसे ही सेम रिजल्ट टेन साइन में भी है, टेन साइन में भी सेम रिजल्ट है कि tan square A minus sine square A बराबर tan square A into sine square A.
ठीक है भाई। तो जब आप इनकी मल्टीप्लाई करेंगे तो मल्टीप्लाई करने पर आएगा a plus b a minus c है ना, ये x plus y into x minus y, x square minus y square, root cot square a minus cos square a आएगा, root cot square a minus cos square a. लेकिन इस प्रॉपर्टी की वजह से ये माइनस का साइन किस में बदल जाएगा, मल्टीप्लाई में बदल जाएगा, मल्टीप्लाई में। तो कॉट ए कॉस ए हो गया, रूट से स्क्वायर हट जाएगा तो four cot A cos A minus four cot A cos A cancel out, zero उत्तर है। समझ में आया? आप बोलो कि हाँ जी sir, but you should remember the direct result. अगला सवाल बोला है यदि थीटा एक एक्यूट एंगल है और साइन थीटा कॉस थीटा बराबर two cos cube theta minus one by four cos theta है तो साइन थीटा का मान ज्ञात करें। थीटा एक्यूट एंगल है, ठीक है बच्चे, तो ये आपसे पूछा है, बताओ जी क्या उत्तर आएगा सवाल का आंसर। हाँ हाँ देखिए मेरे प्यारे भाई, मुझे इसके दो तरीके नजर आ रहे हैं, एक तो करने वाला तरीका और एक ऑप्शन से। ऑप्शन से भी चेक कर सकते हैं कि साइन थीटा का मान एक से छोटा होना चाहिए। अब रूट पंद्रह जो नंबर आएगा लगभग चार आएगा, चार माइनस एक तीन, तीन बटे दो करेंगे मेरे दोस्तों, एक से ज्यादा वैल्यू है, समझ में आया ना। अब रूट पंद्रह प्लस एक, ये तो एक से छोटा आएगा, रूट पंद्रह होगा लगभग चार, चार प्लस एक पांच, पांच को चार से भाग देंगे, ये भी एक से बड़ी वैल्यू है। ये दोनों ऑप्शन में से ही कोई आंसर होगा, या तो ये होगा या ये होगा। ये दोनों तो एक से बड़ी वैल्यू है, संभव ही नहीं है, लेकिन दो ऑप्शन में फंस गए। अब थीटा एक्यूट एंगल है, साइन थीटा पूछा है, तो ये एक इक्वेशन दिखाई दे रही है बेसिकली। अच्छा कॉस यहां भी है, यहां भी, यहां भी, तो दोनों तरफ हम कॉस थीटा से काट लेते हैं, कट जाएगा कि थीटा एक्यूट एंगल है, कॉस थीटा से काटेंगे तो क्या रह जाएगा, साइन। साइन को शॉर्ट में ऐसे लिखा करो, कॉस थीटा काटेंगे तो कॉस क्यूब है तो टू कॉस स्क्वायर थीटा रह जाएगा, माइनस का एक बटे चार ही आ गया। क्लियर है? आप बोलोगे हाँ जी सर। चार से गुणा कर देंगे, फोर साइन थीटा बराबर चार दूनी आठ। अब एक ही क्वेश्चन में कॉस स्क्वायर को भी साइन में लिख लेते हैं, one minus sine square theta, one minus sine square theta, ये माइनस का वन आ गया। आप बोलोगे हाँ जी सर आ गया, कोई परेशानी नहीं है। अब माइनस आठ साइन स्क्वायर थीटा इधर एट साइन स्क्वायर थीटा अभी, और ये प्लस का फोर साइन थीटा तो है ही, प्लस का फोर साइन थीटा। अब आठ एक कम आठ, आठ माइनस एक सात, माइनस सात ही आ जाएगा जीरो। ये बन गया ना। बोलो कोई परेशानी है क्या? है भाई। चार एलसीएम लेंगे तो पूरे की चार से गुणा कर देंगे, तो चार दूनी आठ, आठ माइनस साइन है तो इधर आ जाएगा प्लस, ये फोर साइन थीटा, आठ एक आठ माइनस आठ माइनस एक सात, इधर आएगा तो माइनस सात। तो यहां से साइन थीटा पूछा है, निकल जाएगा। क्वाड्रेटिक इक्वेशन फॉर्मूला लगाना है भाई, माइनस का बी माइनस चार plus minus under root b square minus four A C, b square minus four A C, चार का स्क्वायर सोलह और माइनस फोर ए सी करूंगा तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, चार अट्ठे बत्तीस गुणा सात हो जाएगा, बत्तीस गुणा सात, तो सोलह तो कॉमन आ जाएगा और यहां पे आ जाएगा जी आपका एक और सात दूनी चौदह एक पंद्रह, सोलह गुणा पंद्रह, समझे ना। माइनस का b plus minus under root b square minus four A C, ठीक है ना। तो चार का स्क्वायर सोलह माइनस फोर ए सी करूंगा तो ये माइनस माइनस है ना प्लस हो जाएगा, चार अट्ठे बत्तीस गुणा सात, सोलह कॉमन, यहां से एक बचेगा, यहां से चौदह, वन प्लस चौदह पंद्रह अपॉन टू ए, टू का मतलब ये आपका सोलह। क्योंकि थीटा एक्यूट एंगल है तो नेगेटिव वैल्यू को इग्नोर कर देंगे। क्या कट गया भाई, ऊपर नीचे से चार कट जाएगा, चार तो नीचे चार बचेगा, ये उत्तर नहीं है, ये आंसर है, नीचे चार बचेगा, चार काटेंगे तो माइनस का वन अभी माइनस का वन और ये सोलह का अंडर रूट चार होता है तो क्या बचेगा, पंद्रह बचेगा, और नीचे सोलह में से चार काटेंगे तो चार, रूट पंद्रह माइनस वन बटे चार, ऑप्शन नंबर सी उत्तर है। काफी अच्छा बेसिक सा सवाल है मेरे प्यारे भाई, ये बताएंगे। यदि x square minus root nine point seven six x plus one बराबर जीरो है, x ग्रेटर देन वन है, x पॉजिटिव है, तो x cube minus one by x cube ज्ञात करें, बताएंगे जी। बहुत अच्छा सवाल लग रहा है, प्लस दिया हुआ है। अगर मैं इस पूरी क्वेश्चन को x से भाग दूंगा, पूरे को डिवाइडेड बाई x करो, ये x रह जाएगा एक बटे x, ये होगा जी माइनस का रूट 9.76 उधर जाके पॉजिटिव रूट 9.76 ये आपको दिया हुआ है। कैसे आया, डिवाइडेड बाई एक्स करना है, एक्स हो जाएगा ये एक बटा एक्स, उधर चला जाएगा तो रूट 9.76। चाहिए x cube minus one by x cube, तो क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए x minus one by x की जरूरत है। तो बताओ x minus one by x क्या आएगा, अगर x plus one by x root nine point seven six है, x plus one by x अगर के है तो x minus one by x आएगा रूट के स्क्वायर माइनस चार, बाई इसका स्क्वायर करेंगे नाइन पॉइंट सेवन सिक्स माइनस चार आ जाएगा फाइव पॉइंट सेवन सिक्स का अंडर रूट टू पॉइंट फोर, तो टू पॉइंट फोर आ गया मेरे दोस्तों। अब x cube minus one में एक्स क्यूब क्या आ जाएगा, k cube plus three k, k cube plus three क्या, के कॉमन ले लो, के स्क्वायर प्लस थ्री। दशमलव में आसान रहता है कि अगर x minus one by x आपका k है तो x cube minus one x cube k cube plus three k, k common ले लेते हैं टू पॉइंट फोर। अब टू पॉइंट फोर का स्क्वायर five point seven six, five point seven six में थ्री ऐड करूंगा तो एट पॉइंट सेवन सिक्स ही आ गया मेरे प्यारे भाई, यानी कि चार छिक चौबीस, एंड में चार आएगा, ये आंसर नहीं है, इन दोनों में से एक आंसर है। ठीक है भाई, अब मैं यहां पे डिजिटल सम भी इस्तेमाल कर सकता हूं भाई, चार दो छह दो आठ एक नौ, या फिर आप मैं अप्रोक्सीमेशन भी लगा सकता हूं, 24 और 21 दूर दूर है ना, 8.76 को 9 अगर मान लो 9 तो 24 निम्मा होता है 216, यानी कि 21.6, यानी कि आंसर 21.6 से कम आएगा, ये उत्तर नहीं, 21.6 से कम ये वाला आंसर है। अगर 2.4 को 2.4 ही रहने दो, 8.76 को 9 भी मान लिया जाए तो 24 निम्मा 216 होता है, ये तो लेकिन 9 से कम है तो आंसर भी 21.6 से कम आएगा, तो आंसर ये नहीं है, ये वाला है। डिजिटल सम भी इस्तेमाल यहां पे आप कर सकते हो, ठीक है ना, मल्टीपल भी चेक कर सकते हो मेरे प्यारे भाई। आगे चलेंगे, सवाल नंबर 12, बहुत अच्छा सवाल, ये भी बनाएंगे। बोला है डेसिमल का काफी इस्तेमाल किया है, ठीक है ना। पहले मैं 2-3 साल पहले ये चीजें करता था कि x माइनस वन एक्स में डेसिमल में कैलकुलेशन बढ़ा दी है भाई, ये वो, जब नए नए सवाल क्रिएट करते थे, आज तो समय ही नहीं मिल पाता अभी। यदि x square minus three point two x plus one बराबर जीरो है, x ग्रेटर देन वन है, x पॉजिटिव है, तो x square minus one x square आपको निकालना है। बेटा x square minus one x square का मतलब क्या है, व्हाट द मतलब ऑफ दिस? इसका मतलब है x plus one by x और x minus one by x, x plus one by x into x minus one by x. अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको यहाँ पे दिया हुआ है, अगर मैं x से भाग दूंगा x प्लस एक बटा x बराबर आएगा 3.2, ये 3.2 आपको दिया हुआ है ऑलरेडी, ठीक है ना, समझे ना। x यहाँ x से भाग देंगे x प्लस एक बटा x उधर जाएगा 3.2, तो x माइनस वन में x आएगा मेरे दोस्तों, x प्लस वन में x अगर 3.2 है तो x माइनस वन में x under root k square minus four, ठीक है बच्चों, या 4 मतलब 2 square, a square minus b square, a plus b, a minus b, ठीक है भाई। वैसे आप यहां से 4 कॉमन भी ले सकते हैं, वो भी ठीक रहेगा। है भी अगर मैं यहां पे देखिए मेरे दोस्तों, 4 यहां पे है, 4 यहां पे है, अगर कॉमन लेंगे या वही कर लेते हैं मेरे दोस्तों, वो भी ठीक है। कई रास्ते हैं कैलकुलेशन करने के, A square minus b square, a plus b, a minus b. तो 5.2 और 1.2, 3.2 में 2 जोड़ेंगे तो 5.2 और इंटू 3.2 माइनस 2 1.2, यानी कि 52 में 13, रूट के अंदर 13 बचेगा, ये दोनों आंसर नहीं है। अब 16.8 होता है 24 सत्ते 7, 7 तो है नहीं यहाँ पे, यहाँ पे कहीं 7 दिखाई दे रहा है, 24 सत्ते 168, 7, 7 नहीं है, तो ये आंसर आ जाएगा बी। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर ऐसे करना है, आगे कैलकुलेशन की जरूरत है ही नहीं सवाल में, ठीक है ना। ऑप्शन से उड़ाने की कोशिश करो ज्यादा से ज्यादा। सवाल नंबर 13, त्रिकोणमिति का सवाल, बड़ा अच्छा सवाल है। यदि अरे अगर आपको समझ में आ रहा है, मजा आ रहा है और आप सीख रहे हो, आपको लगता है कि सर ने हमारे 1000 सवाल ना करवा के, Advance Maths के 500 सवाल ना करवा के सर 50 सवाल में ही बेड़ा पार कर दे रहे हैं, तो वीडियो को लाइक करना है, ठीक है भाई।
क्योंकि मैं आपकी मेहनत में कटौती कर रहा हूं और रिजल्ट के आउटपुट को बढ़ा रहा हूं, तो मेरा भी तो आउटपुट बढ़ना चाहिए कि नहीं? हैं? चलो, यदि cos upon sec minus one plus cos upon sec plus one किसके बराबर है? चिल्लर सवाल है, एलसीएम लेना है, एलसीएम लोगे तो क्या आएगा? Sec plus one sec minus one, tan square theta, tan square theta होता है sec square theta minus one, sec plus one sec minus one tan square theta. ऊपर से कॉस थीटा तो है ही मेरे दोस्तों, कॉस थीटा कॉमन मल्टीप्लाई। जब यहां करेंगे तो सेक प्लस वन अब plus sec minus one, sec plus one sec minus one two sec theta हो जाएगा। ये सेक से कॉस कट गया तो दो बटे टेन हो गया दो कॉट, तो दो कॉट स्क्वायर थीटा आंसर है सी ऑप्शन। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर आया है, बताएंगे सवाल अगला। ओके, यदि x cube बराबर 270 प्लस वाई क्यूब, x बराबर 6 प्लस वाई, पूछा x प्लस वाई, सेम सवाल सीट में डाला हुआ है, सेम सवाल मैंने बना के, सेम सवाल बनाया था भाई 2-3 साल पहले, शायद उसी से ये सवाल उठाया गया है मेरे दोस्तों। और बस यहाँ पे एक ही डिजिट चेंज करी है उसने, ये 270 वाली। एक्स क्यूब बराबर ये है, अगर मैं यहाँ पे वाई क्यूब को इधर लाऊं तो सवाल में दिया है कि x cube minus y cube बराबर 270 है भाई। वाई को इधर लाते हैं तो एक्स माइनस वाई बराबर 6, पूछा एक्स प्लस वाई। अब एक्स प्लस वाई निकालने के लिए एक्स माइनस वाई गिवन है तो एक्स इंटू वाई और पता लग जाए। फॉर्मूला जानते हैं, x cube minus y cube 270 है तो x cube minus y cube बराबर x minus y into x minus y का होल स्क्वायर 36 plus three x y, x minus y का whole square plus three x y जानते हैं। 6 से 270 मेरे दोस्तों, 6 चौक 24 और ये 6 पंजे 30। समझ में आई बात? ठीक है भाई। 45 माइनस छत्तीस नौ, नौ बटे तीन तीन, तो एक्स वाई का मान 3 आ गया, एक्स गुणा वाई 3 आ गया मेरे प्यारे भाई। अब x माइनस वाई और एक्स वाई की टर्म में फॉर्मूला जानते हैं, x प्लस वाई का सारी वैल्यू पॉजिटिव है, मैं लिख देता हूं कि x माइनस वाई और एक्स वाई की टर्म में x प्लस वाई होता है भाई x माइनस वाई का whole square plus four x y. भाई x प्लस वाई का होल स्क्वायर क्या होता है, x माइनस वाई का whole square plus four x y, under root है। अब x माइनस वाई यहाँ पे छह, छह का स्क्वायर छत्तीस, x प्लस वाई तीन निकाला है, तीन चौक बारह, छत्तीस बारह अड़तालीस, अड़तालीस होता है सोलह का तीन गुना, सोलह का रूट चार, तीन का रूट तीन, तो चार रूट तीन सवाल का आंसर बनेगा जो कि हमारा सी ऑप्शन रहेगा। सी ऑप्शन काफी अच्छा सवाल है, जबरदस्त बनाया है भाई साहब, ये बनाएंगे बच्चों। सवाल नंबर है 15। अगेन एक सवाल सिंप्लीफिकेशन का, सवाल सिंप्लीफिकेशन या कैलकुलेशन का नहीं है, दिस सवाल है ऑब्जर्वेशन इन एल्जेब्रिक फॉर्म। आपको यहां पे एल्जेब्रा का एक फॉर्मूला दिखाई दे रहा है और वही फॉर्मूला आपको पकड़ना है। बताओ बस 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 इतना काफी है मेरे लिए। ऊपर तो दिख गया मुझे, ऊपर तो दिख गया, A square plus B square plus C square दिखा, plus two A B, plus two A B, यहां पे गलत टाइपिंग है भाई साहब, थोड़ा सा ये यहां पे, ठीक है बच्चों, plus two A B plus two B C और प्लस टू सी दिखाई दिया। A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C, A plus B plus C का होल स्क्वायर। ए की जगह है पॉइंट जीरो नाइन, बी की जगह है पॉइंट जीरो फोर, सी की जगह है पॉइंट वन सिक्स, उसका होल स्क्वायर है ऊपर। ठीक है भाई, सोलह चार बीस नौ उनतीस, पॉइंट टू नाइन। वैसे ऑप्शन दिख भी गया। नीचे क्या है ध्यान से देखेंगे, नीचे क्या है, नीचे आप कहोगे सर नीचे तो कोई फॉर्मूला नहीं है, बेटा नीचे जरूरत भी नहीं है। पॉइंट थ्री गुणा point three point zero nine, point two गुणा पॉइंट टू पॉइंट जीरो फोर और पॉइंट फोर गुणा पॉइंट फोर यानी कि पॉइंट वन सिक्स दिखाई दिया। ऊपर पावर दो है, नीचे एक पावर है, तो ये कैंसल आउट हो जाएगा, पावर एक बचेगा। पावर एक का मतलब ये तीनों को केवल जोड़ना है, सोलह चार बीस नौ उनतीस और पॉइंट टू नाइन आएगा, दो दो दशमलव के बाद दो दो डिजिट है। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन, आगे चलते हैं। सवाल नंबर है सोलह। बोला एक सिलेंडर के बेस की रेडियस और हाइट का योग 42 है, यदि बेलन का टोटल सरफेस एरिया 6336 है तो बेलन का कर्व सरफेस एरिया बताओ, करेक्ट टू टू डेसिमल प्लेस तक अप्रोक्स में बताना है। जब आंसर अप्रोक्स है तो डिजिटल सम या यूनिट डिजिट वगैरह या मल्टीपल चेक मत करने लगना, गलत हो जाएगा कि आंसर अप्रोक्स है। साल में आपको एक ही चीज दी है कि रेडियस और हाइट का जो सम है वो 42 सेंटीमीटर बोला है। चलो 7 का मल्टीपल है। टोटल सरफेस एरिया दिया है आपको, टोटल सरफेस एरिया का फॉर्मूला जानते हैं, टू पाई आर ब्रैकेट में एच प्लस आर, ये होता है टोटल सरफेस एरिया का फॉर्मूला। अब मेरे दोस्तों टू पाई का मतलब बाईस बटे सात, आर अपन को निकालना है और आर प्लस एच आपको डायरेक्ट दिया है, रेडियस प्लस हाइट का सम 42 और बराबर है 6336। रेडियस आ जाएगी, हाइट आ जाएगी, कर्व सरफेस एरिया निकाल लेंगे। बताइए बच्चों, है भाई किससे जा रहा है?
बयालीस में छः, क्योंकि ये नंबर छः से भी कट रहा है, है भाई, और आपका दो से भी, तो मैं इसे बारह से काट लेता हूं, दो और ये सात बचेगा मेरे दोस्तों यहां से, ठीक है ना। तो बारह पंजे साठ, तीन बारह दूनी चौबीस और नौ बारह अट्ठे छियानवे, सात से सात कट जाएगा। फिर बाईस से, बाईस दूनी चौवालीस, छह दो आठ, बाईस चौक अट्ठासी, तो रेडियस आ गई चौबीस। अगर रेडियस चौबीस आ चुकी है ट्वेंटी फोर, तो हाइट आ जाएगी बीस, चौबीस और सॉरी हाइट आ जाएगी बयालीस, ओ सॉरी एटीन, चौबीस प्लस अट्ठारह, बयालीस है ना टोटल, चौबीस प्लस एटीन, चौबीस बीस चौवालीस होता है। तो यानी कि ये रेडियस आ गया, हाइट आ गया, पूछा कर्व सरफेस एरिया। अब कर्व सरफेस एरिया का फॉर्मूला जानते two pi R H, two pi R H. अब मुझे दशमलव में निकालना है तो मैं थ्री पॉइंट वन फोर ले लेता हूं पाई को, बाईस बटे सात लेने का कोई मतलब नहीं है। आर एच, आर एच का मतलब चौबीस गुणा अठारह, कि तीन सौ साठ प्लस बहत्तर चार सौ बत्तीस, two into three point four six point two eight, ये कैलकुलेशन करनी है, six point two eight into चार सौ बत्तीस, ठीक है ना। आंसर काफी ज्यादा दूर दूर है तो मेरे को कोई दिक्कत नहीं है। चार सौ बत्तीस का छह गुना, चार सौ का छह गुना चौबीस सौ, बत्तीस का छह गुना एक सौ बानवे, तो पच्चीस सौ बानवे हो गया। फिर थ्री बत्तीस का पॉइंट टू एट यानी कि नाइन पॉइंट सिक्स या अप्रोक्स नाइन आ जाएगा, अप्रोक्स नाइन आ जाएगा, ठीक है बच्चों। तो ये आएगा मेरे दोस्तों पच्चीस सौ बानवे प्लस, पच्चीस सौ बानवे प्लस आना चाहिए, वो एक ही ऑप्शन आ रहा है ये, सॉरी चार सौ बत्तीस है, सॉरी चार सौ बत्तीस का पॉइंट एट करना है मेरे को, तभी तो कहूँ पच्चीस सौ बानवे तो आएगा, लेकिन चार सौ बत्तीस का जब मैं पॉइंट टू एट में गुणा करूंगा तो ये लगभग लगभग एक सौ बीस, चार सौ का ही पॉइंट थ्री एक सौ बीस हो जाता है, तो एक सौ पच्चीस तो आना ही आना है मेरे दोस्तों ये। इसका मतलब पच्चीस सौ बानवे छब्बीस सौ प्लस काफी ज्यादा आएगा, एक सौ बीस के आसपास, तो सत्ताईस सौ पहुंच जाएगा, तो आंसर सी है। वैसे पच्चीस सौ बानवे प्लस आएगा तो एक ही ऑप्शन दिखाई दे रहा, मैं इतने पे ही छोड़ दूंगा। मुझे चार सौ बत्तीस की गुणा करनी थी पॉइंट टू एट, मैंने केवल उसकी करी बत्तीस की, ठीक है बच्चों। तो आसान सवाल है, मुश्किल नहीं है मेरे प्यारे भाई, ठीक है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट सेवनटीन नंबर। यदि x plus one by x बराबर पांच रूट दो है, x ग्रेटर देन वन यानी कि पॉजिटिव है, तो x की power six minus one upon x की पावर सिक्स क्या होगा?
देखिए अगर बीच में प्लस होता तो मैं एक बार क्यूब कर लेता फिर स्क्वायर, लेकिन बीच में माइनस है। अगर बीच में माइनस है मेरे प्यारे भाई तो मुझे इसका फैक्टराइजेशन करना होगा। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं कि पहले x की पावर छह प्लस एक बटे x की पावर छह निकालेंगे, फिर माइनस में कन्वर्ट करेंगे, बहुत ज्यादा ओवर कैलकुलेटिव हो जाएगा। बीच में माइनस का साइन है तो हमेशा फैक्टराइज करके सॉल्व करो, इजी रहेगा। बताओ ये क्या है, x cube plus one by x cube. अगर x plus one by x पांच रूट दो है तो x cube plus one by x cube आएगा k cube minus three k। के का क्यूब मतलब पांच का क्यूब एक सौ पच्चीस और दो रूट दो, ढाई सौ रूट दो, माइनस थ्री के, थ्री के का मतलब तीन पंजे पंद्रह रूट दो, तो ये आ जाएगा दो सौ पैंतीस रूट दो। समझ में आया? अगर x plus one by x k है मेरे प्यारे भाई तो x, x cube plus one x cube k cube minus three k, इसका क्यूब करूंगा तो पांच का क्यूब एक सौ पच्चीस रूट दो का दो रूट दो, टू फिफ्टी रूट दो माइनस थ्री के, तीन पंजे पंद्रह रूट दो। अब x cube minus one x cube आपको निकालना है मेरे प्यारे भाई, तो मैं क्या करूंगा, इतना तो मैं करूंगा नहीं भाई, तो फिर हम यहां से करते हैं, पहले x minus one by x निकालेंगे। x minus one by x क्या आएगा, अगर x plus one by x पांच रूट दो है तो x minus one by x आएगा रूट के स्क्वायर माइनस चार, पांच रूट दो का स्क्वायर पचास माइनस चार यानी कि रूट फोर्टी सिक्स। अगर x minus one by x root t है तो x cube minus one by x होता है t plus three root t, t plus three मतलब forty six plus three forty nine, forty nine root forty six आ जाएगा मेरे दोस्तों, forty nine root forty six. ये तो बात आपको पता है कि यदि x minus one by x under root two है, मैं कई जगह इस्तेमाल करता हूं, तो x cube minus one by x cube जो हो जाएगा वो t plus three root t होगा मेरे प्यारे भाई। तो छियालीस तीन उनचास रूट छियालीस बहुत इजीली हो गया। ट्वेंटी थ्री रूट के अंदर सभी ऑप्शन में है। अब मैं देखूंगा मल्टीपल, सात का मल्टीपल देख लो या यूनिट डिजिट भी देख सकते हैं पहले। भाई यहां से भी छियालीस में से दो आएगा, यहां भी दो आएगा, तो रूट दो गुणा रूट दो तो दो हो जाएगा ना, तो दो सौ पैंतीस दूनी, दो सौ पैंतीस दूनी चार सौ सत्तर हो जाएगा, फोर सेवेंटी, फोर सेवेंटी हो जाएगा, ये रह जाएगा रूट ट्वेंटी थ्री। रूट दो गुणा रूट दो को दो कर दिया, दो की हमने गुणा कर दी दो सौ पैंतीस में तो चार सौ सत्तर, ये हो गया भाई साहब। बताओ जीरो आएगा, जीरो के बाद सात नाम तिरसठ तीन, जीरो के बाद तीन आएगा तो आंसर बनना चाहिए ये ऑप्शन बी two three zero three zero. Otherwise आप सेवन का मल्टीपल भी चेक कर सकते हैं, सेवन का मल्टीपल जो ऑप्शन में है वही उत्तर है। ठीक है, बताओ कितना प्यारा सवाल बन गया आपके लिए, है कि नहीं आसान। जीरो के बाद यूनिट थ्री आएगा, तो आपको इस तरीके से कैलकुलेशन को कम करना है। कैलकुलेशन कम करना भी एक आर्ट है, केवल कंसेप्ट सीखने से कुछ नहीं होगा। अगला सवाल भाई साहब बोला है Sine A one plus sine A बटे cos A plus cos A one plus sine A बटे कॉस ए का मान क्या होगा? जी स्टूडेंट देखिए यहां पे एलसीएम लेंगे तो sine A plus cos A, यहां पे एलसीएम लेंगे तो cos A plus sine A, तो sine A plus cos A तो कॉमन आ गया मेरे दोस्तों, sine A plus cos A तो कॉमन आ गया, sine A plus cos A. Bracket में क्या बचेगा? Sine A plus cos A यहां भी है, sine A plus cos A यहां भी, यहां बचेगा ये साइन ए बटे कॉस, साइन बटे कॉस प्लस यहाँ क्या बचेगा ये कॉस बटे साइन, कॉस बटे साइन, टेन प्लस कॉट है basically, sine square A plus cos square A one, तो वन बटे साइन इंटू कॉस, ये वन बटे साइन इंटू कॉस। जब सवाल में सीधा सीधा रिजल्ट दिखाई दे कुछ नहीं करना, बस बात समाप्त। अब तो है ही कुछ भी नहीं सवाल में। साइन को साइन कॉस से भाग देंगे तो एक बटे कॉस बचेगा सेक ए प्लस यही है ना, कॉस को इससे भाग देंगे कॉस से कॉस कट जाएगा, वन बटे साइन कॉस ए के, तो sec A plus cos A के धमाकेदार उत्तर है। कहां मर गया sec A plus cos A के? पहला ऑप्शन आंसर है sec A plus cos A के। बहुत प्यारा उत्तर है। अगला सवाल बताइएगा कौन करेगा इसको। यदि कॉस ए बराबर तिरसठ बटे पैंसठ है तो tan A plus cot A, इसमें भी दशमलव में दे रहा है, दशमलव का इतना ज्यादा इस्तेमाल करने लगा है जिसकी कोई हद नहीं। भाई कॉस क्या होता है? बेस बटे हाइपोटेनस ट्रिपलेट याद आ रहा है, परपेंडिकुलर हो जाएगा सोलह, सोलह तिरसठ पैंसठ पाइथागोरन ट्रिपलेट है, सोलह तिरसठ पैंसठ, ठीक है, तेरह चौरासी पिचासी, ग्यारह साठ इकसठ, इंपॉर्टेंट ट्रिपलेट है। तो परपेंडिकुलर सोलह, टेन होता है लंब बटा बेस, है ना, परपेंडिकुलर बटा बेस, सोलह बटे तिरसठ। कॉट होता है जी उल्टा, बेस बटा परपेंडिकुलर। अब ये करना है मेरे को, आंसर में एक एक का फर्क है, अप्रोक्स देखूंगा, अप्रोक्स देखिए सोलह से तिरसठ जाएगा लगभग चार बार, और सोलह से तिरसठ चार बार, एक बटे चार आएगा पॉइंट टू फाइव, यानी कि चार दशमलव दो पांच के नजदीक। ये नहीं है, ये नहीं है, ये नहीं है, ये आंसर है। सोलह से तिरसठ तो लगभग चार तो पहुंच ही गया ना, तो चार होगा, पांच ये तो नहीं होगा, पांच क्रॉस नहीं करेगा, पांच क्रॉस करने का कोई मतलब ही नहीं बनता, तो ये आंसर होना चाहिए। अप्रोक्स कर लिया मैंने, हुई ना बात। बोला है यदि sine theta plus cos theta एक बटे उनतीस है तो sine plus cos upon sine minus cos बताएं क्या होगा, sine plus cos upon sine minus cos बताएं।
बताएं जी। साइन प्लस कॉस एक बटे उनतीस है तो ये तो दे रखा है साइन प्लस कॉस एक बटे उनतीस, मेरे को तो केवल साइन माइनस कॉस निकालना है, तो मैं फॉर्मूला भी लगा सकता हूं और कंसेप्ट भी। देखिए साइन का मतलब होता है परपेंडिकुलर बटे हाइपोटेनस, कॉस का मतलब है बेस बटे हाइपोटेनस, और ये प्लस है, यानी कि नीचे तो हाइपोटेनस ही रहेगा, ऊपर परपेंडिकुलर प्लस बेस दिमाग में करना है, एक बटे उनतीस बनना चाहिए। हाइपोटेनस उनतीस को देखे कौन सा ट्रिपलेट आता है, इक्कीस बीस आता है दिमाग में, लेकिन इक्कीस और बीस तो इकतालीस होता है, यानी कि ये आपका बेस निगेटिव रहा होगा माइनस, यानी कि हाइपोटेनस है ये आपका इक्कीस और ये बेस है आपका माइनस बीस, तो यानी कि साइन माइनस कॉस आएगा, इक्कीस में से माइनस बीस घटाएंगे forty one upon twenty nine है ना, इक्कीस बटे उनतीस और माइनस बीस बटे उनतीस घटाएंगे तो इकतालीस बटे उनतीस से कट गया, वन अपॉन फोर्टी वन आंसर है ये ऑप्शन, वन अपॉन फोर्टी वन। प्यारा सवाल है, केवल ट्रिपलेट की आपको पहचान करनी है, ऐसे और भी सवाल बन सकते हैं, ये बताएंगे। Find the volume of largest possible circumscribed by a cube of edge seven centimetre. सात सेंटीमीटर किनारे वाले घन से घिरे सबसे बड़े संभावित गोले का आयतन, उस क्यूब का वॉल्यूम बताओ जो एक सर्कमस्क्राइब एक क्यूब से, यानी कि क्यूब के अंदर स्फीयर है, ये आपका क्यूब हो गया, इस क्यूब के अंदर एक स्फीयर है, क्यूब की साइड है सेवन, अगर क्यूब की साइड सेवन है मेरे प्यारे भाई, क्यूब की साइड, तो आप हमें बताओ कि इस स्फीयर का डायमीटर भी तो सेवन होगा। अगर इस स्फीयर का डायमीटर सेवन है तो रेडियस कितनी होगी, सेवन बाई टू। तो बस मुझे इस चित्र बनाने की जरूरत नहीं, मुझे तो उस स्फीयर का वॉल्यूम निकालना है जिसकी रेडियस है सेवन बाई टू। स्फीयर का वॉल्यूम होता है चार बटे तीन पाई, मतलब बाईस बटे सात आर क्यूब, आर क्यूब मतलब सेवन बाई टू का क्यूब, यानी कि नीचे तो दो का क्यूब आठ हो जाएगा और ऊपर हो जाएगा सेवन क्यूब, सेवन क्यूब का मतलब सेवन गुणा फोर्टी नाइन, सेवन से सेवन कट गया है भाई, चार से आठ दो बार, दो से बाईस ग्यारह बार, तो ग्यारह गुणा उनचास हो जाएगा भाई चार सौ नब्बे प्लस उनचास, यानी कि फाइव थर्टी नाइन, चार सौ नब्बे में उनचास, five thirty nine by three आएगा। अप्रोक्स आंसर है भाई। पांच सौ चालीस होता तो एक सौ अस्सी आता, पांच सौ चालीस वन एट्टी, ये one eighty minus one by three है, वन एट्टी से हल्का सा कम, ये रहा आंसर। पांच सौ चालीस होता वन एट्टी जाता, ये एक कम है तो one eighty minus one by three आएगा, वन एट्टी में से पॉइंट थ्री थ्री माइनस करेंगे ये उत्तर बचेगा।
ठीक है, ये आपको मैंने समझाने के लिए बनाया है, केवल इतना आपको करना है। आगे चलेंगे। अच्छा सवाल बाईसवां, समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक करते चलें भाई साथ के साथ। यदि a square plus one by a square बराबर सेवन बाई थ्री है तो a cube minus one by a cube का मान बताएं। देखो बच्चों, अगर a cube minus one by a cube निकालना है तो जरूरत भी a minus one by a की है। कंसेप्ट आपको बताता हूं कि आपको अगर a square plus one by a square दिया हुआ है और a minus one by a निकालना है तो दो घटा के अंडर रूट ले लो, दो घटा के अंडर रूट ले लो। अगर a plus one by a निकालना है तो दो जोड़ के अंडर रूट ले लो, तो ये आ जाएगा रूट वन बाई थ्री, तीन दूनी छह हो जाएगा ना, सात माइनस छह रूट वन बाई थ्री, ये आ गया। अब अभी अभी समझा है कि अगर a minus one by a root t है तो a cube minus one by a cube होता है t plus three root t. अभी t प्लस थ्री और रूट टी यानी कि दस बटे तीन, तीन तीन और एक दस, दस बटे तीन आ जाएगा। तो इसका मतलब आ जाएगा ten upon three root three, answer है B option, ten upon three root three. बताओ इससे आसान सवाल क्या ही बन सकता है, ये बनाएंगे। यदि एक्स स्क्वायर माइनस पांच रूट पांच एक्स प्लस वन जीरो है, x greater than zero, x positive है, तो x cube minus one upon x cube ज्ञात करें। ऑप्शन आपके सामने प्री में आया है बेटा। अब अगर आपको ये निकालना है, बीच में माइनस है, तो x plus one by x की, sorry x minus one by x की जरूरत पड़ेगी। कैसे आएगा भाई? अगर आप इस पूरी इक्वेशन को x से डिवाइड कर देंगे, डिवाइड बाई x, तो एक्स स्क्वायर बटे एक्स एक्स हो जाएगा, ये वन है प्लस वन बटे एक्स, ये माइनस का पांच रूट पांच उधर चला जाएगा राइट साइड में, बराबर पांच रूट पांच ही आ गया। x plus one by x की वैल्यू है मेरे प्यारे भाई, तो x minus one by x कितना आएगा? अगर x plus one by x पांच रूट पांच है तो x minus one by x आएगा रूट के स्क्वायर माइनस चार, तो पांच रूट पांच के स्क्वायर का आएगा मेरे दोस्तों पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस माइनस चार एक सौ इक्कीस का अंडर रूट ग्यारह, x minus one by x ग्यारह आ गया, तो आ जाएगा भाई के क्यूब प्लस थ्री के, यानी कि ग्यारह का क्यूब तो एक तेरह सौ इकतीस प्लस तैतीस यानी कि वन थ्री सिक्स फोर, ये आंसर है। कर पाओगे? ये x plus one by x, x minus one by x के सारे कंसेप्ट की केवल आधे घंटे की एक वीडियो सेपरेट भी बताई है मैंने आपको, है ना, इसी चैनल पे है, लगभग लगभग डेढ़ लाख बच्चों ने वो वीडियो देखी है। आधे घंटे में x plus one by x के सारे कंसेप्ट मैंने आपको सिखाए हैं, आप देख लेना उसको जाके।
ये बताइएगा मेरे प्यारे भाई। चौबीसवां सवाल Geometry का क्वेश्चन लग रहा है, थोड़ा ताजा। बोला दो ट्रायंगल है पी क्यू आर और डी ई एफ, ये पी बावन है, क्यू चौहत्तर है, आर चौवन है, डी चौवन है, ई चौहत्तर है, एफ बावन है, तो निम्न में कौन सा सही है? देखो तीनों एंगल बराबर है। अगर आप यहां पे गौर से देखेंगे तो ये पता चलेगा कि पी क्यू आर बावन चौहत्तर फिफ्टी फोर है और सेम टू सेम यहां पर भी चौवन चौहत्तर बावन है मेरे दोस्तों। यानी कि जब तीनों एंगल बराबर हैं तो सिमिलर तो होंगे ही। अब करस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल होते हैं भाई। अगर यहां एंगल P52 है तो यहां एंगल F52 है, तो P के करस्पॉन्डिंग वर्टेक्स है F, P के करस्पॉन्डिंग F है, ठीक है, P के करस्पॉन्डिंग D है, बात गलत है, P के करस्पॉन्डिंग F है, ठीक है, P के करस्पॉन्डिंग D है, बात गलत है, दो ऑप्शन में फंस गए। अब Q चौहत्तर है, यहां पे चौहत्तर है E, तो भाई Q के करस्पॉन्डिंग E होना चाहिए, Q के करस्पॉन्डिंग E है, यहां Q के करस्पॉन्डिंग D है, बात गलत है, आंसर है पहला। सॉल्व नहीं करूंगा कि मैं डायग्राम बनाऊं फिर चेक करूं लेंस लगा के, सीधा ऑप्शन से उठाऊंगा, ऑप्शन से, और ऑप्शन से उठाना सीखो। लास्ट क्वेश्चन करेंगे पच्चीसवां, बताओ कैसा लग रहा सवाल, शर्ट्स का बनाएंगे। Root three plus root two upon root three minus root two का मूल्यांकन करें कि रूट छह बराबर टू पॉइंट फोर फाइव। ऐसा नहीं कि आपको रूट थ्री रूट टू की वैल्यू दी है तो इमोशन में होके यहाँ पे वैल्यू रखने लगो, पहले इसको सिंपल करो, रैशनलाइजेशन, इसका परिमेयकरण करो। अगर नीचे root three minus root two है तो ऊपर नीचे root three plus root two से गुणा करेंगे, root three plus root two से ऊपर नीचे गुणा, तो हो जाएगा root three plus root two का होल स्क्वायर, और नीचे हो जाएगा root three minus root two into root three plus root two one, नीचे हो जाएगा वन। समझ में आई बात भाई? यहां पे root three plus root two से ऊपर और नीचे दोनों में गुणा करेंगे तो नीचे a plus b a minus b a square minus b square एक बन जाएगा। अब root three plus root two का होल स्क्वायर क्या आएगा जी, तीन प्लस दो पांच प्लस दो रूट छह, पांच प्लस दो रूट छह पांच हो जाएगा, रूट छह टू पॉइंट फोर फाइव। अब टू पॉइंट फोर फाइव है, टू पॉइंट फोर फाइव का दुगुना फोर पॉइंट नाइन जीरो, ठीक है भाई, तो ये आ जाएगा नाइन पॉइंट नाइन। तो इस सवाल का जो आंसर बनेगा वो बी ऑप्शन बनेगा जो कि नाइन पॉइंट नाइन है। तो आपको पहले रैशनलाइजेशन करना है, सिंप्लीफाई करना है, उसके बाद मेरे दोस्तों आपको यहां पर वैल्यू रखनी है। ठीक है मेरे प्यारे बच्चे, तो ये हैं आपके CHSL के, अभी सारे नहीं करवाए, मुझे को यहां पे करवाने हैं टॉप 50 सवाल। ये Part-1 था जिसमें मैंने आपको 25 क्वेश्चन करवाए हैं, ठीक है जी। इसकी सेकंड वीडियो जो है वो आपको कल देखने को मिलेगी। ये 50 क्वेश्चन आपने कर लिए तो आप निश्चिंत होकर बैठ सकते हैं। आप ये मान लीजिए कि आपने CHSL में जो प-, 500 क्वेश्चन Advance Maths के पूछे गए हैं उनके बराबर का तोड़ आपने कर लिया, ठीक है जी। अगर आपको इस वीडियो से फायदा पहुंचा और आप चाहते हैं कि मैं अर्थमेटिक के भी क्वेश्चन करवाऊं, CGL के भी अर्थमेटिक के बेस्ट क्वेश्चन करवाऊं, तो आप इन वीडियोस को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, लाइक करो, ठीक है भैया।